Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, स्वागत है इस वीडियो में। आज मैं जीएस के बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके साथ में डिस्कस करूंगा। आप नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलते हैं बिना देरी की वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, एनरॉन विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? एनरॉन विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। एनरॉन विद्युत परियोजना महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक सर्वाधिक कच्ची सड़कों वाला राज्य कौन सा है? सर्वाधिक कच्ची सड़कों वाला राज्य कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सर्वाधिक कच्ची सड़कों वाला राज्य है आपका उड़ीसा। सर्वाधिक कच्ची सड़कों वाला राज्य है आपका उड़ीसा। तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मालगुड़ी डेज के लेखक कौन हैं? मालगुड़ी डेज के लेखक कौन हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आर के नारायण। आर के नारायण मालगुड़ी डेज के लेखक हैं। तो ऑप्शन नंबर इसका भी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कहाँ पर स्थित है? भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कहाँ पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मुंबई में। भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह मुंबई में स्थित है। और बोला जाए आपको कि सबसे गहरा बंदरगाह कौन है, तो विशाखापट्टनम बंदरगाह सबसे गहरा बंदरगाह है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा असम का। असम का जो प्रसिद्ध त्यौहार है वो है बिहू। तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, बिहू असम राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, रोहिल्ला राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? रोहिल्ला राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मैं हर वीडियो में यही बोलता हूँ कि जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताता हूँ, आप लोग सबसे पहले एक नोटबुक बना लीजिए और उस नोटबुक में जितने भी मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताता हूँ उन्हें आप लोग नोट डाउन करते रहिए, ठीक है। और जब एग्जाम हो तो उससे पहले एक बार उसे जरूर पढ़ लीजिएगा, आप समझ सकते हैं जीएस का लेवल उस टाइम आपका कितना अच्छा हो जाएगा, ठीक है। तो रोहिल्ला राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो वो है आपका हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश में स्थित है रोहिल्ला राष्ट्रीय उद्यान। तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी? सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ज्योतिराव गोविंदराव फुले ने। ज्योतिराव गोविंदराव फुले ने सत्यशोधक समाज की स्थापना करी थी। तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बिशप शब्द का संबंध किस खेल से है? बिशप शब्द का संबंध किस खेल से है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा शतरंज से, शतरंज से, ठीक है। बिशप शब्द का संबंध है शतरंज से। तो ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यांग टिसी क्यांग, ठीक है, यांग टिसी क्यांग एशिया की सबसे लंबी नदी है। तो ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कर्नाटक राज्य में स्थित है, ठीक है। जोग या गरसोप्पा, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, जोग या गरसोप्पा जलप्रपात भारत के कर्नाटक राज्य में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। वाटर पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं? वाटर पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वाटर पोलो में सात खिलाड़ी होते हैं। तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया गया था? राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में, ठीक है। बाईस जुलाई को अपनाया गया था राष्ट्रीय ध्वज को। तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाजार मूल्य नियंत्रण नीति को किसने अपनाया था? बाजार मूल्य नियंत्रण नीति को किसने अपनाया था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी ने। अलाउद्दीन खिलजी ने बाजार मूल्य नियंत्रण नीति को अपनाया था। तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। घोड़े को दागने और सैनिकों की हुलिया की अच्छी तरह से जानकारी रखना और उस पर रुपए खर्च करना, यह कार्य किसने किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने किया था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका भी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तराइन का युद्ध किनके बीच हुआ था? तराइन का युद्ध किनके बीच हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच, ठीक है। पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच तराइन का युद्ध हुआ था। तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन मिलिट्री एकेडमी कहाँ पर स्थित है? इंडियन मिलिट्री एकेडमी कहाँ पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा देहरादून में, ठीक है। इंडियन मिलिट्री एकेडमी देहरादून में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर इसका भी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के प्रथम कार्यवाहक प्रधानमंत्री कौन थे? भारत के प्रथम कार्यवाहक प्रधानमंत्री कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गुलजारी लाल नंदा। गुलजारी लाल नंदा भारत के प्रथम कार्यवाहक प्रधानमंत्री थे। तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। रेल यात्री बीमा योजना कब प्रारंभ हुई थी? रेल यात्री बीमा योजना कब प्रारंभ हुई थी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में। उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में रेल यात्री बीमा योजना प्रारंभ हुई थी। तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड कहाँ पर स्थित है? हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड कहाँ पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कोचीन में। कोचीन में स्थित है हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड। तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, स्वतंत्रता सेनानी खुदीराम बोस को कब फांसी हुई थी? स्वतंत्रता सेनानी खुदीराम बोस को कब फांसी हुई थी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 11 अगस्त 1908 ईस्वी में। 11 अगस्त 1908 ईस्वी में स्वतंत्रता सेनानी खुदीराम बोस को फांसी हुई थी। तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, खरीफ मौसम की शुरुआत किस माह से होती है? खरीफ मौसम की शुरुआत किस माह से होती है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जून के माह से खरीफ मौसम की शुरुआत होती है। तो ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घेंघा रोग किसकी कमी के कारण होता है? घेंघा रोग किसकी कमी के कारण होता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आयोडीन की कमी से घेंघा रोग होता है। तो ऑप्शन नंबर इसका भी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, लेप्चा जनजाति किस राज्य में पाई जाती है? लेप्चा जनजाति किस राज्य में पाई जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सिक्किम राज्य में, ठीक है। लेप्चा जनजाति सिक्किम राज्य में पाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे पुराना हिंदुस्तानी गायन क्या है? सबसे पुराना हिंदुस्तानी गायन क्या है? ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ध्रुपद, ठीक है। ध्रुपद सबसे पुराना हिंदुस्तानी गायन है। तो ऑप्शन नंबर इसका भी करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आगे बढ़ने से पहले मैं बता दूं, यदि आपने मेरा टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ जाके टेलीग्राम ग्रुप को फॉलो करिए जाके, उस पर आपको को मोस्ट इंपोर्टेंट जीके के क्वेश्चन मिलते रहते हैं, जिससे आप क्विज के रूप में मिलते हैं, जिससे आपका और अच्छा प्रैक्टिस हो सकता है जीएस का, ठीक है। और आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए हो तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे आप शॉर्टली और जिसके जाएंगे, ठीक है। इसके जो आंसर हैं वो हाईलाइट कर दिए जाएंगे, जिससे आपको पढ़ने में ज़्यादा परेशानी नहीं हो, नहीं होगी। तो फ्रेंड्स चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चोल वंश का अंतिम शासक कौन था? चोल वंश का अंतिम शासक कौन शासक कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राजेंद्र द्वितीय, ठीक है। राजेंद्र द्वितीय चोल वंश का अंतिम शासक था। तो ऑप्शन नंबर इसका भी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो फ्रेंड्स I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। जय हिंद, जय भारत।